गलती करेगा अगर उसकी बात मानेगा।
YRF spy universe के फैंस war 2 में आदित्य चोपड़ा द्वारा निर्मित फ्रेंचाइजी के कुछ टॉप जासूसों को एक साथ देख सकते हैं। Ayan Mukerji war 2 में पहली बार Salman खान, Shah Rukh खान और Hrithik Roshan को एक साथ लाएंगे। अयान अक्टूबर में war 2 की शूटिंग स्टार्ट करेंगे। एनटीआर जूनियर और कियारा आडवाणी कथित तौर पर war 2 में भी नजर आएंगे, जिसमें ऋतिक मुख्य भूमिका में है। war 2 का मुहूर्त पहले ही हो चुका है। अयान इसी महीने मूवी की शूटिंग शुरू करने की सोच रहे हैं, जबकि Hrithik Roshan फिलहाल फाइटर के लिए बिजी हैं। वो जल्दी war 2 की शूटिंग स्टार्ट करेंगे। इस बीच एनटीआर जूनियर के साथ शूटिंग शुरू हो सकती है। war 2 में Hrithik Roshan की कबीर कथित तौर पर 2 और सुपर स्पाई Salman खान की टाइगर और Shah Rukh खान की पठान के साथ दिखाई देंगे। ये मूवी कई कारणों से रोमांचक है, बल्कि इसलिए भी क्योंकि अयान के निर्देशन में बनी YRF spy universe में 3 मेगा स्टार को एक साथ लाने वाली पहली मूवी होगी। टाइगर, पठान और कबीर का ऑन स्क्रीन मिलन war 2 में होगा। war 2 वॉर 2019 का सीक्वल है। सिद्धार्थ आनंद द्वारा निर्देशित इसमें Hrithik Roshan और टाइगर श्रॉफ मुख्य भूमिकाओं में थे, जबकि वानी कपूर, आशुतोष राणा और अनुप्रिया ने सहायक भूमिकाएं निभाई थी। इसने अपने कलेक्शन से किसी हिंदी मूवी के शुरुआती दिन और सप्ताहांत के बॉक्स ऑफिस के सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए, जब तक कि इसे Shah Rukh खान की पठान ने पीछे नहीं छोड़ दिया। आदित्य चोपड़ा की यश राज फिल्म्स द्वारा समर्थित YRF spy universe एक भारतीय साझा यूनिवर्स है जो जासूसी एक्शन थ्रिलर की एक श्रृंखला पर केंद्रित है, जिसमें विभिन्न काल्पनिक रॉ एजेंट शामिल है। फ्रेंचाइजी की अगली मूवी कैटरीना कैफ के साथ Salman खान की टाइगर 3 है। ये अपनी रिलीज की तारीख दिवाली 2023 के करीब है। मूवी में Shah Rukh खान की पठान की एक कैमियो भी है, जिसे सिद्धार्थ आनंद की ब्लॉकबस्टर पठान में Salman खान की टाइगर के साथ देखा गया था। इस साल मार्च में पठान के राइटर श्रीधर राघवन ने YRF spy universe में महिलाओं द्वारा सुर्खियों में आने वाली एक नई एक्शन मूवी के बारे में भी संकेत दिया था। पठान में दीपिका पादुकोण की रुबाई और टाइगर श्रृंखला में कैटरीना कैफ की जोया की एक्शन थ्रिलर पर काम करेंगे। जुलाई में ये भी बताया गया कि आलिया भट्ट YRF के स्पाई यूनिवर्स में शामिल होने वाली नई एक्ट्रेस है और एक फीमेल ओरिएंटेड मूवी में अभिनय करेंगी, जिसकी शूटिंग 2024 में शुरू होगी। तो अब आप बताओ कि आप कितने एक्साइटेड हो इस मूवी को लेकर। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक खुश रहें एंड सेफ रहे। Bye bye.